नमस्कार दोस्तों, मैं Rajkumar प्रजापति फिर से आपके सामने एक बहुत छोटे से वीडियो के साथ। दोस्तों ये वीडियो उन शिक्षक भाई बहनों के लिए है जो बहुत अच्छी इंग्लिश बोलना चाहते हैं पर कुछ सेंटेंस की कमी होने के कारण वो अच्छे अंग्रेजी नहीं बोल पाते हैं। इसके पहले हमने एक वीडियो बनाया था जो सिंपल sentences का था, अफर्मेटिव sentences का था। इस बार जो वीडियो हमारा वो क्वेश्चंस का है, इंटरोगेटिव sentences का है। तो बिना समय गवाए शुरू करते हैं कुछ छोटे मोटे sentences. दोस्तों जो हम वीडियो अभी देखने वाले हैं, शुरुआत में उसमें हैव के बाद यदि आप थर्ड फॉर्म रखते हैं तो हिंदी निकलती है क्या वो काम कर लिया, मतलब काम हो गया, ऐसा परफेक्ट का सेंटेंस बनाया जाता है हैव प्लस थर्ड के माध्यम से। सो दोस्तों यहाँ पे जैसे सेंटेंस पहला है हमारा हैव यू डन, तो हैव के बाद यदि आप थर्ड फॉर्म रखते हैं किसी भी क्रिया की तो हिंदी निकलती है क्या वो काम हो गया है। जैसे कि हैव यू डन, ये एक प्रश्न है। इसके पहले वाली वीडियो हमने सिंपल सेंटेंस देखे हुए थे, इसमें हम इंटरोगेटिव सेंटेंस देख रहे हैं। तो हैव यू डन, क्या आप लोगों का हो गया? हैव यू डन, आप हैव के बाद कोई भी क्रिया का थर्ड फॉर्म रख दीजिए, हिंदी निकलेगी क्या वो काम हो गया। दूसरा सेंटेंस है दोस्तों, have you done your homework, क्या आपने अपना होमवर्क कर लिया? Have you done your homework, क्या आपने अपना होमवर्क कर लिया? हैव यू कंप्लीटेड, देखिए यहाँ हैव के बाद थर्ड फॉर्म है, यहाँ पे क्रिया की कोई भी क्रिया होगी तो वो थर्ड फॉर्म में ही होगी। Have you completed your homework, क्या आपने अपना होमवर्क कंप्लीट कर लिया? Have you completed your homework, क्या आपने अपना होमवर्क कंप्लीट कर लिया? Have you written all the answers, क्या आपने सारे आंसर्स लिख लिए? Have you written all the answers, क्या आपने सारे आंसर्स लिख लिए? Have you solved all the questions, क्या आपने सारे प्रश्न हल कर लिए? Have you solved all the questions, क्या आपने सारे प्रश्न हल कर लिए? Have you brought your copy, क्या आप अपनी कॉपी लाए हो? Have you brought your copy, क्या आप अपनी कॉपी लाए हो? Why haven't you completed yet, तुमने अभी तक पूरा क्यों नहीं किया? येट का अर्थ होता है दोस्तों अभी तक। तो Why haven't you completed yet, तुमने अभी तक पूरा क्यों नहीं किया? यहाँ पे आप कुछ भी लगा सकते हैं। Why haven't you completed your homework yet, तुमने अभी तक अपना होमवर्क क्यों नहीं किया? तो कंप्लीट के बाद आप होमवर्क भी लगा सकते हैं। Why haven't you done your homework, तुमने अपना होमवर्क क्यों नहीं किया? Why haven't you done your homework, तुमने अपना होमवर्क क्यों नहीं किया? Why haven't you brought your copy, तुम अपनी कॉपी क्यों नहीं लाए हो? Why haven't you brought your copy, तुम अपनी कॉपी क्यों नहीं लाए हो? Why have you done all this, तुमने ये सब क्यों किया? Why have you done all this, तुमने ये सब क्यों किया? Why haven't you written yet, तुमने अभी तक लिखा क्यों नहीं? Why haven't you written yet, तुमने अभी तक लिखा क्यों नहीं? Why are you late today, आज तुम्हें देर क्यों हो गई? Why are you late today, आज तुम्हें देर क्यों हो गई? What happened to you, तुम्हें क्या हुआ? What happened to you, तुम्हें क्या हुआ? What brings you late, तुम्हें देर क्यों हो गई? What brings you late, तुम्हें देर क्यों हो गई? दोस्तों इस प्रकार से भी आप पूछ सकते हैं तुम्हें देर क्यों हो गई, व्हाट ब्रिंग्स यू लेट, या फिर why are you late today, इस प्रकार से भी आप पूछ सकते हैं। एक चीज़ को, एक बात को कहने के कई तरीके होते हैं।
What's for lunch today, आज लंच में क्या है? What's for lunch today, आज लंच में क्या है? What is wrong with you, तुम्हें क्या दिक्कत है? What is wrong with you, तुम्हें क्या दिक्कत है? What's the matter, क्या बात है? What's the matter, क्या बात है? What is that to you, तुम्हें उससे क्या? What is that to you, तुम्हें उससे क्या? फॉर वॉट, किस लिए? फॉर वॉट, किस लिए? What brings you here, कैसे आना हुआ? दोस्तों ये बहुत अच्छा सुंदर सेंटेंस है। जब कोई हमारे यहाँ रिश्तेदार आते हैं तो हम पूछते हैं स्वाभाविक रूप से कैसे आना हुआ, तो इस बात को भी आप वहाँ पूछ सकते हैं। What brings you here, कैसे आना हुआ? What brings you here, कैसे आना हुआ? What is the time by your watch, तुम्हारी घड़ी में समय कितना हुआ है? What is the time by your watch, तुम्हारी घड़ी में समय कितना हुआ है? What is now, अब क्या? What is now, अब क्या? What page are we on, हम किस पेज में हैं? What page are we on, हम किस पेज में हैं? What are you waiting for, तुम किस बात की प्रतीक्षा कर रहे हो? What are you waiting for, तुम किस बात की प्रतीक्षा कर रहे हो? Who asked you, दोस्तों वैसे आस्क का अर्थ होता है पूछना, लेकिन यहाँ पे इसका अर्थ है कहना। Who asked you, तुमसे किसने कहा? Who asked you, तुमसे किसने कहा? Who asked you to sit down, तुमसे बैठने के लिए किसने कहा? Who asked you to sit down, तुमसे बैठने के लिए किसने कहा? Who hasn't finished his her homework, किसने अपना होमवर्क फिनिश नहीं किया है? Who hasn't finished his her homework, किसने अपना होमवर्क फिनिश नहीं किया है? Who hasn't brought his her copy, कौन अपनी कॉपी नहीं लाया है? Who hasn't brought his her copy, कौन अपनी कॉपी नहीं लाया है? Who did this, ये किसने किया? Who did this, ये किसने किया? Who took his copy, उसकी कॉपी किसने ली? Who took his copy, उसकी कॉपी किसने ली? Who are absent today, आज कौन कौन अनुपस्थित है? Who are absent today, आज कौन कौन अनुपस्थित है? तो दोस्तों ये थे हमारे कुछ सामान्य सेंटेंस। यदि आप इनकी लिस्ट बना के और लगातार अपनी ज़ुबान से बोलते हैं और इस वीडियो को बार बार सुनते भी हैं तो भी सेंटेंस आपको याद हो जाएंगे। ये सेंटेंस याद होने में, बहुत अच्छे से याद होने में एक हफ्ते लेंगे और आपकी अंग्रेजी काफ़ी बेहतर हो जाएगी और आप बहुत अच्छे से आसान तरीके से इन सेंटेंस को बोल पाएंगे। तो इनकी प्रैक्टिस अवश्य करिएगा। तो दोस्तों अभी तक हमारे वीडियो को देखने के लिए आपका हृदय से बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much. Jay Hind, वंदे मातरम।